इरान के राश्पती इब्राहिम राइसी की हेलिकॉप्टर क्रैश में हुई मौट से इरान समेत उसके समर्थक सक्टे में है राइसी के दर्दनाग हादसे में हुई मौट से इरान को बड़ा जटका लगा है इरान की सरकारी मीडिया ने मौत की पुष्टी करते हुए राश्पती इबराहिम राइसी और विदेश मंत्री को शहीद बताया है बताया जाता है कि कट्टर पंथी विचारों के लिए मशुहूर 63 वर्ष ये राइसी को खामनेई का उत्तरा धिकारी माना जा रहा था ऐसे वक्त पर राश्पती राइसी का यूँ असमय निधन जाहिर तोर पर इरान के लिए एक धक्के से कम नहीं है दरसल इरान के सबसे ताकतवर व्यक्ति आयातुला अली खामनेई की उम्र पहले ही 85 साल की हो चुकी है ऐसे में इरान का नित्रत करने के लिए किसी काबिल भरोसे मन चेहरे की तालाश काफी एहम और चुनोती पूर्ण रहने वाली है बतादे की साल 2021 में राश्पती पद पर आसीन हुए राइसी ने बेहद ही कम समय में इरान को मिडलीस्ट की एहम धुरी बना दिया था जिनकी मौत की गूंच अब पूरे मिडलीस्ट में साफ तोर से सुनाई दे सकती है ऐसा इसलिए क्योंकि एरान ने लिबनान, सीरिया, एराक, यमन और फिलिस्टीनी इलाकों में अपने प्रोक्सीज की मजबूत सेना खड़ी कर रखी है जो इरान के एक इशारे पर इसराइल अमेरिका समेथ पश्च्चमी देशों पर कहर बरपा सकते है मालूम हो कि इसराइल हमास युद के बाद से इरान मिडलीस्ट की सबसे बड़ी ताकत बन कर उभरा है जहां उसने सौधी अरब जैसे देशों को पचारते हुए मिडलीस्ट में अपना वर्चस्व कायम किया है बीते अप्रेल महिने में ही पहली बार इरान ने अपने कट तरदुश्मन इसराइल पर साड़े तीन सो से ज्यादा हवाई हमले दाग कर अपना बदला चुकता किया था जिसके बाद से मिडलीस्ट में तनाव चरम पर पहुँच गया था और दुनिया भर के देश एक और युद्ध की आशंग का लगा बैठे थे बता दे कि इसराइल ने सीरिया की राजधानी धमिश्क में इरान के वानिजिक दूतावास पर रेस ट्राइक की थी जिसमें IRGC के दो टॉप कमांडर समेत नौ लोगों की मौत हो गई थी इसके बाद तम तम आए इरान ने इसराइल को नतीजा भुगतने की चेतावनी दी थी पिछले कुछ सालों में इरान और अमेरिका के रिष्टों में भी काफी तनाव देखा गया है इरान के रूस को ड्रोन और मिसाइलों की सप्लाई को लेकर अमेरिका ने इरान पर प्रतिबंधों की जड़ी लगा रखी है बावजूद इसके इरान ने अपने हतियारों के जखीरे में एक से बढ़कर एक हतियार इखटा करने में कोई कमी नहीं की माNa जाता है कि इबराहिम राइसी के कारेकाल में कई मोकों पर दिखा गया की इरान ने अमेरिका से पंगल लिया और इरान का मिडलीस्ट में बढ़ता कद देख अमेरिका समेत इसराइल दोनों ही उसे किसी ना किसी तरह के प्रतिबंदों के जाल में फसा कर रोकने की कोशिश करते रहते हैं इरान मामलों के जानकारों की माने तो रईसी की अचानक मौत का इरान के शाशन पर कोई खास असर नहीं होगा इसका जो कुछ भी असर होगा वो खास तोर से घरेल उस्तर पर ही होगा एक्सपर्ट्स कि माने तो रैसी की मौट से ना तो एरान की इसराईल के साथ दुश्मनी बदलने वाली है ना ही हमास, हिजवुल्ला और हूतियों के जरिये चलाए जाने वाले प्रोकसी वॉर ठमने वाला है दावा किया जा रहा है कि एरान की सारी आकरामक नीतियां पहले की तरह ही काम करेंगी माना तो ये भी जा रहा है कि रैसी की मौत से एरान मिडलीस्ट में और खतरनाक रूख अख्तियार कर सकता है जिससे इसराइल और अमेरिका जैसे देशों की मुश्किले बढ़ सकती है हाला कि अब तक ये साफ नहीं हुआ है कि रैसी की मौत महस एक हादसा थी या फिर साजिश अगर इसमें जरासी भी साजिश की बू आती है तो इरान बिलकुल भी शान्त नहीं रहने वाला है खासतोर से इरान के सुप्रीम लीडर जो रैसी को बेहद खास मानते थे जो उन्हें भविशे का सुप्रीम लीडर का दर्जा देने जा रहे थे ऐसे में रैसी की मौत इरान के लिए बड़े जटके से कम नहीं है